हेलो एवरीवन, बेटा आज हम शुरू कर रहे हैं हमारा न्यू टॉपिक। इसमें हम पढ़ेंगे angle of contact के बारे में। तो angle of contact क्या है बेटा? यदि हम किसी बीकर के अंदर लिक्विड को प्लेस करते हैं, सपोज यहाँ पर हमारे पास है बेटा ये beaker A and beaker B, A और बी दो बीकर हैं, इसके अंदर सपोज हम फिल करते हैं बेटा मरकरी एच जी, और इसके अंदर सपोज हमने फिल किया है बेटा वाटर, इसके अंदर क्या फिल किया है वाटर। तो यहाँ पर ये बिल्कुल जो हमारा ऊपर का जो प्लेन होगा वो बिल्कुल स्ट्रेट ना आके कुछ इस तरह से जो है बेटा फॉर्म होगा, कुछ इस तरह से क्या होगा बेटा फॉर्म होगा, किसके केस में, वाटर के केस में। और यदि हम मरकरी की बात करें तो मरकरी के केस में बेटा ये कुछ इस तरह से जो है बेटा फॉर्म होगा। तो ये यहाँ पर जो है मरकरी में है बेटा, और यहाँ पर जो है ये वाटर के केस में होगा। तो वाटर के केस में कुछ इस तरह से जो है ये फॉर्म होगा, और मरकरी के केस में कुछ इस तरह से ये फॉर्म होगा। तो यहाँ पर हम पढ़ते हैं बेटा angle of contact. तो angle of contact is defined as the angle between the tangent to the liquid surface. ये किस किस के बीच का एंगल होगा बेटा, tangent to the liquid surface at the point of contact to the solid surface. तो यहाँ पर बेटा ये सपोज क्या है, सॉलिड है, तो इसके साथ ये जो एंगल होगा, तो लिक्विड पे जो यहाँ पर एक एंगल फॉर्म होगा बेटा, यहाँ पर हम टेंजेंट ड्रॉ कर लेते हैं, ये हमारा क्या है बेटा टेंजेंट। तो ये जो कंप्लीट एंगल होगा थीटा, इसे हम क्या बोलेंगे बेटा angle of contact, इसे हम क्या बोलेंगे angle of contact. यदि यही एंगल जो है हम बेटा वाटर के केस में देखेंगे तो यहाँ पर जो है सरफेस, लिक्विड सरफेस के साथ टेंजेंट हमारा क्या होगा बेटा ये, और ये हमारा जो क्या होगा बेटा angle of contact, इसे हम क्या बोलेंगे angle of contact. ये दोनों एंगल जो है हम वाटर के अंदर से कंसीडर करेंगे, ये बात आपने ध्यान रखनी है। ये एंगल नहीं होगा हमारा angle of contact, कौन सा होगा, ये वाला एंगल हमारा angle of contact होगा जो वाटर के अंदर से हमने जो एंगल कंसीडर किया है। तो मरकरी के लिए इसकी जो वैल्यू होगी बेटा वो ग्रेटर देन 90 डिग्री होगी। क्या होगी बेटा, ग्रेटर देन 90 डिग्री होगा in the case of mercury, है ना। और यदि हम वाटर के केस में देखेंगे बेटा ये क्या होगा हमारा जो है एंगल जो है वो लेस देन 90 डिग्री होगा। तो इतनी चीज़ आपने क्या रखनी है बेटा, ध्यान रखनी है। इसके बाद है नेक्स्ट कि यहाँ पर जो angle of contact है ये किस किस चीज़ पे डिपेंड करेगा। ये डिपेंड करेगा बेटा नेचर ऑफ सॉलिड पर एंड लिक्विड के जो है नेचर पे ये क्या करेगा, डिपेंड करेगा। उसके बाद ये डिपेंड करेगा बेटा जो है क्लीनलीनेस, कि हमारा जो ये सरफेस है वो कितना क्लीन है। इसके बाद ये डिपेंड करेगा बेटा medium above the free surface, इसके ऊपर का मीडियम कैसा है उस पर ये क्या करेगा बेटा डिपेंड करेगा। और फोर्थ ये डिपेंड करेगा बेटा टेम्परेचर पे, किस पे डिपेंड करेगा, टेम्परेचर पे। तो नेक्स्ट है बेटा यहाँ पर जो एक शेप फॉर्म होगी बेटा किसकी, जो है मेनिस्कस, इसको हम क्या बोलते हैं बेटा फिजिक्स की लैंग्वेज में, इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, ये जो सरफेस है कर्ड सरफेस, इसको हम बोलते हैं बेटा मेनिस्कस। तो यहाँ पर यदि हमारा जो मेनिस्कस है वो कैसा हो, कनकेव हो, कैसा हो बेटा, कनकेव हो। तो यहाँ पर हम इसको फॉर्म कर लेते हैं बेटा। सपोज ये हमारा जो है एक सरफेस है, तो नीचे हमारा जो है ये डिफाइन है बेटा। यहाँ पर देखिए ये जो है हमारा सरफेस कैसा है बेटा, यहाँ पर जो सरफेस है वो कैसा है बेटा, कनकेव है। कैसा सरफेस है ये, कॉनकेव। और कॉनकेव सरफेस के केस में क्या होगा बेटा, ये कौन सा सरफेस है, कॉनकेव सरफेस। तो यहाँ पर हम वाटर कंसीडर कर सकते हैं, ये क्या है बेटा, वाटर है। तो वाटर के केस में क्या होगा बेटा, जब ये Concave Meniscus फॉर्म होगा तो उस केस में adhesive force जो है हमारे ज़्यादा होंगे cohesive force से। adhesive force क्या होंगे बेटा, ज़्यादा होंगे cohesive force से। cohesive force कौन से होते हैं बेटा, हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था, जो सेम सब्सटेंस के बीच में होते हैं बेटा। और adhesive force कौन से होते हैं, जो डिफरेंट जो सब्सटेंस है उनके बीच के फोर्स होते हैं। तो ये क्या करेगा बेटा, जो लिक्विड है वो क्या कर देते हैं, वेट कर देते हैं, गीला कर देते हैं सरफेस को। तो ये वाटर के केस में देखें बेटा, वाटर और वाटर के बीच का जो अट्रैक्टिव फोर्स है वो क्या है, कम है as compare to water and यहाँ पर जो हमारी मेटल है या ये जो है ग्लास है, इसके बीच का जो फोर्स है वो क्या है, ज़्यादा है। इसलिए यहाँ पर ये ऊपर की तरफ क्या होगा बेटा, लिक्विड हमारा साइड से मूव होगा और ये जो एंगल होगा ये क्या होगा हमारा, लेस देन 90 डिग्री। तो इस एंगल को हम क्या बोल सकते हैं बेटा, एक्यूट एंगल फॉर्म होगा। कैसा एंगल फॉर्म होगा बेटा, यहाँ पर एक्यूट एंगल फॉर्म होगा। नेक्स्ट है बेटा, यदि हम बात करेंगे Convex Meniscus की, तो इसके केस में क्या होगा बेटा, liquid does not wet the solid surface. जैसे हम मरकरी की बात करें बेटा, मरकरी जो है यहाँ पर हम बात करते हैं बेटा मरकरी, और ये कैसा है बेटा, concave surface, sorry convex surface. ये सरफेस कैसा है बेटा, Convex सरफेस। तो इसके केस में क्या होगा बेटा, यहाँ पर जो है क्योंकि मरकरी और मरकरी के बीच का जो बॉन्ड है, बॉन्ड है कोहेसिव बॉन्ड जो है वो क्या होगा बेटा, ज़्यादा होगा as compare to adhesive bond. तो यहाँ पर जो adhesive force है बेटा उससे ज़्यादा क्या होगा, cohesive force होगा। तो इस केस में हमारा जो मेनिस्कस फॉर्म होगा कैसा होगा बेटा, Convex Meniscus फॉर्म होगा। और यदि दोनों फोर्सेस क्या हैं, सेम हैं, एडहेसिव और कोहेसिव, तो उस केस में हमारा जो सरफेस होगा बेटा वो कैसा होगा, प्लेन होगा। यहाँ पर जो सरफेस है वो कैसा होगा बेटा, प्लेन सरफेस होगा। नेक्स्ट है बेटा, यहाँ पर वही चीज़ जो हमने पहले की है कि यदि हमारा कोई लिक्विड जो है वो वेट कर रहा है वॉल ऑफ द कंटेनर, तो वहाँ पर जो angle of contact होगा वो क्या होगा बेटा, लेस देन 90 डिग्री होगा, एक्यूट एंगल होगा। क्या होगा बेटा, एक्यूट एंगल होगा। और यहाँ पर यदि वो वेट नहीं कर रहा होगा तो एंगल हमारा क्या होगा बेटा, मोर देन 90 डिग्री। यहाँ पर जो एंगल है ये क्या है बेटा, 90 डिग्री से जो है ज़्यादा है।